आप सभी को हमारे नमस्कार, मैं खोशी श्वालब करती हूँ आपका हमारी यूटूब चैनल पिहू का घर आगन पे सुर उपाशना वलो कास्था माहा पर्व छट पूजा की आप सभी को बहुत बहुत सारी शुप कामना है चाट पूजा की इस पावन तेवहार पर बस यही है कामना आपके घर में हमेशा खुशाली हो, शान्ती एबं अस्विर्दी हो, सब की दिलों में हो, सब के लिए प्यार आने वाला हर दिन लाए, खुश्यों का तेवहार तो आप सभी को बहुत बहुत छट पुजा की हादिक शुपकामना है और जैसा कि आप जानते हैं कि ये छट पर्ग जो है बिहार का बहुत ही परशीट और बहुत ही पावन्ते वहार है आज ये नहाय खाए तो आज आपको हम इस वीडियो में दिखाएंगे कि हमारे नहाय खाएं में आज क्या परशाद बनता है और कैसे क्या क्या जाता है तो आप वीडियो में बने रहेएगा और वीडियो अच्छे लही तो प्लेट वीडियो को लाइक करिएगा चैनल पे नहीं तो प्लेट चैनल बर सब्सक्राइब करिएगा और मेरी दादी मा इधर बैठ कर चावल चड़ा हुआ है चुला पे मीटी का चुला पे तो दादी मा आच दे रही है और चावल बन रहा है और इधर जो है कद्दू भी चड़ा हुआ है और ओलका भी तो सब एक साथ हो और इधर सारा मसाला भी रेड़ी है हल्दी धनिया और और मेरी दादी मा वे आराम से बैट के बढा रही है तो चुला पर का होता है बहुत ही स्वादिश्ट होता है but in इधर कद्दू भी रेड़ी होने बाला है और इधर खाना वने गए है और सभी बच्चे लोंने भी हैनir तो यह लाडो है लाडो बैट के अराम से खाना खा रही है और अंटी लोग भी आए हुए हैं सब अच्छे लोग आए हुए हैं तो हमारे हैं सब लोग परशाद दूख खाने के लिए आते हैं तो मिलते हैं नेश वीडियो में नए वीडियो के साथ जै छठी मैया आप सभी लोग अच्छे से छठ पर सेलिब्रेट करें अच्छे से मनाएं खुश रहें मस रहें स्वस्थ रहें